हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अन्नपूर्णा और आपका स्वागत है मेरे किचन में। आज सबसे पहले मैं अपने सभी सब्सक्राइबर को बहुत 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 धन्यवाद बोलना चाहती हूं। अब हम स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। आज मैं बनाने वाली हूँ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी माउथ मेल्टिंग rava ladoo. आप देख सकते हैं ये कितने ज़्यादा सॉफ्ट हैं। तो ऐसे tasty mouth melting rava ladoo के लिए मैंने लिया है 1 कप रवा या सूजी, यह है शक्कर आधा कप, खोबरा कीस या डेसिकेटेड कोकोनट 1/4 कप है। उसके अलावा घी है, मैं 3 टेबलस्पून इस्तेमाल कर रही हूँ। और ये है दूध जिसे मैंने पका के अच्छे से ठंडा कर लिया है, और कुछ ड्राई फ्रूट्स और 4 इलायची है। सबसे पहले मैंने लिया है एक मिक्सी का जार, उसमें मैंने डाला है शक्कर। शक्कर डाल के इसी में मैं डाल रही हूँ इलायची और इसका मैं पाउडर कर लूँगी। शक्कर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं, बट 1 कप के लिए आधा कप परफेक्ट है। अब शक्कर का पाउडर बन गया है, मैं इसको रख रही हूँ साइड में। अभी मैंने रखा है एक पैन। अब मैं इसमें डाल रही हूँ 3 टेबलस्पून घी। घी डाल के जैसे घी गर्म हो जाएगा इसमें मैं डाल रही हूँ ड्राई फ्रूट्स। काजू को मैंने छोटे टुकड़ों में काट लिया है, काट के मैं फ्राई कर रही हूँ। आप ड्राई फ्रूट अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग और भी ऐड कर सकते हो, जैसे बादाम हो गया या कोई और, जो भी आपकी चॉइस के ड्राई फ्रूट्स है आप उन्हें ऐड कर सकते हो। यहाँ पे मैंने काजू और किशमिश का इस्तेमाल किया है। काजू जैसे थोड़ा सा फ्राई हो गया उसके बाद मैंने इसमें किशमिश डाला है। अब किशमिश फूलते तक और ड्राई फ्रूट थोड़े से ब्राउनिश होते तक मैं इन्हें फ्राई करूँगी। ये जो लड्डू है ये Instant rava ladoo है। रवा लड्डू के और भी 2-3 तरीके हैं, बट मैं आज जो आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये Instant rava ladoo की रेसिपी है। ये रवा लड्डू बहुत जल्दी बनता है, बहुत टेस्टी है। अभी दिवाली आने वाली है, दिवाली में बनाओ या किसी भी फेस्टिवल में बनाओ, सभी के लिए ये परफेक्ट है। अब ड्राई फ्रूट फ्राई हो गए हैं, मैं इन्हें निकाल रही हूँ प्लेट में। निकाल के अब सेम इसी पैन में उसी घी में, मैंने और घी नहीं डाला है, मैं डाल रही हूँ 1 कप सूजी। डाल के अब मैं इसको अच्छे से फ्राई करूँगी धीमी आंच पे। रवा लड्डू का मेन यही है कि हम सूजी को एकदम अच्छे से भुनें तब तक जब तक कि इसमें से खुशबू ना आए। मैंने लगातार धीमी आंच पे चलाते हुए इसे 10 मिनट तक भुना है, बट धीमी आंच पे। इसको हमें कंटिन्यूअसली मिलाना है ताकि कढ़ाई में लगे नहीं। हमें सूजी का कलर चेंज होते तक भुनने की आवश्यकता नहीं है, बस इसमें से खुशबू आना चाहिए। सूजी भुना कि नहीं ये चेक करने का एक तरीका है कि सूजी में से एकदम अच्छे से खुशबू आना चाहिए, या फिर ये सूजी जो है एकदम दानेदार खिला खिला दिखना चाहिए, मतलब हमारा सूजी अच्छे से भुन गया है। अब सूजी काफ़ी अच्छे से भुना है, मैंने इसे 10 मिनट तक धीमी आंच पे भुना है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ पिसा हुआ शक्कर और डेसिकेटेड कोकोनट खोबरा किस मैं थोड़ा सा बचा के रख रही हूँ। उसके बाद मैंने इसमें डाले हैं फ्राई किए हुए ड्राई फ्रूट और मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है। गैस का फ्लेम ऑफ करके अब मैं इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। मिक्स करके अब ये काफ़ी गर्म है, इसी में मैं डाल रही हूँ दूध। दूध मैं 3 टेबलस्पून डाल रही हूँ।
अगर हम लोग दूध डालने के बाद पकाएंगे तो ये काफ़ी ज़्यादा हार्ड बनेगा, इसलिए हमें नहीं पकाना है, गैस का फ्लेम ऑफ करना है। अभी मैंने 3 टेबलस्पून दूध डाला है, डाल के मैं मिक्स कर रही हूँ। 3 टेबलस्पून दूध डालने के बाद भी मुझे थोड़ा सा ये सूखा सूखा लग रहा है, तो मैंने 1 टेबलस्पून और दूध डाला है। मतलब मैंने कम्प्लीटली 4 टेबलस्पून या 1/4 कप जितना दूध का इस्तेमाल किया है। अब मैं इसको एकदम अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। ये काफ़ी गर्म है। अब मैं इसे ठंडा या रूम टेम्परेचर पर आते तक रखूँगी। इसे हमें एकदम ज़्यादा ठंडा भी नहीं करना है। रूम टेम्परेचर पे या हम लोग हैंडल कर सके उतना ठंडा होना चाहिए। 2-3 मिनट बाद ये रूम टेम्परेचर पर आ गया है। अब मैं इसको बना रही हूँ लड्डू। बाकी बचा हुआ डेसिकेटेड कोकोनट मैंने डाला है एक प्लेट में। ये है बटर पेपर, मैं लड्डू रखने के लिए इसका इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहो तो इसे अवॉइड भी कर सकते हो। अब मैं थोड़ा सा सूजी का मिक्सचर या लड्डू का मिक्सचर ले रही हूँ, लेके मैं इसका गोल लड्डू बना रही हूँ। आपको जिस साइज़ का लड्डू बनाना है आप उस साइज़ का बना लेना। उसके बाद ये जो डेसिकेटेड कोकोनट है इसमें मैं अच्छे से रैप कर रही हूँ। ये जो स्टेप है कम्प्लीटली ऑप्शनल है, बट ऐसा करने से रवा लड्डू लुक वाइज बहुत अट्रैक्टिव लगता है, बहुत सुंदर दिखता है। अब ये लड्डू बन गया है, मैं इसको रख रही हूँ प्लेट में। इसी तरीके से मैं सारे लड्डू बनाऊंगी। ये लड्डू आप दिवाली में बना के एज अ गिफ्ट भी दे सकते हो, या जब भी आपका कुछ मीठा खाने का मन कर रहा है बस ये लड्डू बनाओ, बहुत जल्दी बन जाता है और साथ ही बहुत ज़्यादा टेस्टी भी है। इसमें ना तो हम चाशनी बना रहे हैं, ना ही इसमें हम लोग मावा का इस्तेमाल कर रहे हैं। हम उन्हीं चीज़ों से बना रहे हैं जो ईजिली हमारे घर में अवेलेबल है। अब आप भी ये टेस्टी लड्डू बनाइए। अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.